हेलो दोस्तों कैसे उम्मीद करते हूं कि आप सब अच्छे होंगे तो गाइस जिस प्रोग्राम के लिए हम सुबही सुबही चार बज़े बारिस में निकले हैं तो फाइनली हम महापर आकर पहुंच गए हैं और यह प्रोग्राम चल रहा है और यह मतलब घर पे जब लाते है तो सब डांस कर रहे हैं और इतना मतलब सब लोग इतना इंज्वाइ करते हैं बहुत ही जादा मतलब कुछ पल होते हैं कि आप बिल्कुल बे चिंद होकर आप ना सकते हो खुले जो आपके मन में है आप वो कर सकते हो वरना तो सारी जिंदगी काम करने में ही निकल गई एक आपने पूरी नोकरी कि उसके बाद में आप रिलेक्स होकर अपनी पूरी नोकरी अच्छे से करके आप विदाई लेते हो तो वाकि में बहुत ज़्यादा अच्छा नजारा है तो नाच्ते गाते सब घर आ गए उसके बाद दिखाती हूं आपको तो फाइनली गाइस मैं आपको अपने ग्रूप से मिलवाती हूँ जो मेरा बच्पन से लेगा अब तक ग्रूप है और बहुशे में भी रहेगा तो स्टार्टिंग होती है यहां से इनके नाम मैं आपको शाम को बता हूँ अब यह आप देख लो इनके चैरे तो गाइस अब ब्लूजूट में जो है शिवानी और यह टॉप में है वाइट आप में नहरी का बागी आप आगे देखना इनको शाम को जब शाम का प्रोग्राम होगा मतलब इनको काम नहीं सिर्फ नाच लो बस बाकी नहीं कोई खाने पिने से किसी कोई मतलब नहीं है तो यह शाम क मतलब फेर इने टाईम लग्या नाचने पिर स्टार्ट उगे सबके इनके गुरूप में सिर्फ एक मैं ही हूं जिसे नाचना न यहा immigrants दो में मतलब रियलीमें बहुत जादा अच्छा लगा इतने चा magnet में अपने घरभ गई हूं और मतलब इतना enjoy किया है बहुत ही जादा मतलब नाचे ही है और ठक गई मैंने देख देखकर वाके में मतलब बहुत जादा खुशी होती है देखकर कि इतना अच्छा मौका मतलब होता है लाइफ में कभी-कभी रिलेक्स होता है आदमी और ऐसे प्रोग्राम अटेंड करने चाहिए कि माइन बिल्कुल सेट रहे तो यह हजबन वाइफ है यह रूपा है और यह दोनों हजबन वाइफ है इनको किसी की जुरत नहीं है यह खुदी अपना नाचते रहते हैं अपना और यह मतलब यह बाकी सम मतलब मैं आपको कैस्प्लेइन करूं कि कितना जादा मचाया यह देखो शिवानी इसने और यह मेरी फ्रेंड अंजू है और वो जो पीछे आप यह दिख रहे हैं यह मारे जीजा जी और मेरे टीचर भी रहे हैं तो यह मेरी फ्रेंड हैं तो इन दोने तो बहुत ही जाद म बुषके नमना नाची रहे होंगा और कुछ काम नहीं मेरे बच्चे मुझे परिशान करे तो इसलिए बस मैं रिकॉर्डिंग कर रही ती कहीं कहीं पर जाका मैंसे मुझे नाचना पसंद नहीं है बिल्कुल भी कभी किया भी नहीं इने देख्या खुश हूं मैं तो और क् पीछे मतलब यह के ऊपर एक चड़के यह मेरा गुरूप है यह पिंक सूट में जो है ना यह मेरे फ्रेंड है और यह मतलब नाच नाच के रात के एक शायद साड़े बारा ऐसे बजे होंगे मतलब लेकिन कोई भी टस से मस होने को तयार नहीं मतलब बच्चे भी जाग रह तो खैर अच्छा है बाई नोकरी करते है आदमी और रिलेक्स होने का टाइम मिलिया और कैन आच वो इंजोई करो मतलब बहुत टाइम बाद में अपने गहर आई हूँ और मतलब वाके में बहुत जादा अच्छा लगाया प्रोग्राम में और मतलब बहुत जादा मज़ा तो पता नहीं लेकिन बस नाचते हैं बस और कुछ नी तो उसके बाद फोटो शूट बनता है तो कुछ फोटो में आए हैं कुछ नहीं आया तो कुछ फोटो हमने ली हैं साथ में तो आप देखें अगर आपको मेरा व्लोग अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों को